आज की एक्सप्लेनेशन शुरू करने से पहले यदि आप लाइव गेमिंग देखना पसंद करते हो तो मेरे गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि मैं बहुत ही जल्द लाइव स्ट्रीम करने वाला हूं, जहां पर मैं अलग अलग तरह की गेम के लाइव स्ट्रीम करूंगा। इसलिए मेरे गेमिंग चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मेंशन किया है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं मूवी के एक्सप्लेनेशन से। फिल्म के शुरुआत में हम मंच, ट्रक और एलेक्स नाम के तीन दोस्तों को देखते हैं, जो तीनों उनके टाउन की जगह पर बनने वाले फ्रीवे के बारे में वीडियो बना रहे होते हैं। दरअसल सरकार ने सभी को टाउन को खाली करने का आदेश दिया है और यदि ऐसा हुआ तो वो सभी दोस्त एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, जो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, जिस कारण वो तीनों बहुत परेशान थे। आगे हम देखते हैं कि टक को एलेक्स का कॉल आता है, जहां एलेक्स बताता है कि मेरे फोन में कुछ अजीब से पैटर्न्स आ रहे हैं, जिसके बाद वो टक से पूछता है कि क्या उसके फोन में भी कुछ ऐसा हो रहा है या नहीं, जिस पर टक एलेक्स से कहता है कि उसके फोन में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। वहीं अगले सीन में हम टक को एलेक्स के घर पर देखते हैं, जो और बताता है कि मैंने तुम्हारे फोन को हर जगह दिखाया पर तुम्हारे फोन की प्रॉब्लम किसी को समझ नहीं आ रही। फिर मंच एलेक्स के घर पर कुछ फोन्स लेकर आता है, जिन फोन्स को लेकर वो दोनों गार्डन में जाते हैं, जहां जाते ही उन फोन्स की स्क्रीन पर अजीब से पैटर्न्स आने लगते हैं। इसके बाद वो लोग इंटरनेट पर लोगों से इसके बारे में पूछते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि जो पैटर्न्स उनके फोन में आ रहे थे वो दरअसल एक मैप है। और तभी एलेक्स के घर पर कुछ लोग आते हैं जो एलेक्स को बताते हैं कि फ्रीवे के काम के दौरान टाउन में इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट हो गया है, जिसकी वजह से लोगों के फोन में कुछ खराबी आ रही है और यदि तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ है तो इस पेपर पर साइन कर दो। लेकिन एलेक्स कहता है कि उसका फोन बिल्कुल सही है और ऐसा कहकर वो अपने घर का दरवाजा बंद कर देता है। वहीं अब तीनों दोस्त वीडियो कॉल पर मैप के बारे में बात करने लगते हैं और उस मैप वाली जगह पर जाने का फैसला करते हैं, जिसके अगले दिन स्कूल में वो तीनों प्लान बनाते हैं कि फ्राइडे को वीडियो गेम खेलने के बहाने वो लोग मैप वाली जगह पर जाएंगे। जिसके बाद फ्राइडे के दिन सभी बच्चे वीडियो गेम खेलने का बहाना करके अपनी अपनी बाइसिकल पर उस जगह की ओर निकल पड़ते हैं, जहां पहुंचकर उन्हें एक लोहे का टुकड़ा मिलता है जिसे वो लोग बेकार समझते हैं। पर तभी वहां और भी लोग कुछ ढूंढने आते हैं, जिन्हें देखकर वो तीनों वहां से भाग जाते हैं। लेकिन जाते समय मंच अपने बैग में उस लोहे के टुकड़े को रख लेता है। वहीं जब मंच अपने घर की तरफ जा रहा था तो उस होल के टुकड़े में से कुछ आवाजें आने लगती है, जिसकी वजह से मंच अपना बैग फेंक देता है और जब उस टुकड़े को बाहर निकालता है तो उसमें से आवाजें आना बंद हो जाती है। तभी एलेक्स बीप की साउंड निकालता है, जिस पर वो टुकड़ा एकदम से आवाज करने लग जाता है, जिसे सुनकर वो लोग डर जाते हैं। वहीं ठीक उसी समय एलेक्स के फोन की रिंगटोन भी बजने लगती है, जहां वो पाते हैं कि उनके फोन पर एक नया मैप आ गया है, जिस मैप की मदद से वो एक गराज तक आ पहुंचते हैं, जहां मौजूद डिटेक्टर में से कोई चीज बहुत तेजी से निकलकर उस लोहे के टुकड़े से जुड़ जाती है, जिससे अब हमें पता चलता है कि ये कोई लोहे का बेकार टुकड़ा नहीं बल्कि एक छोटी मशीन जैसी कोई चीज है, जिसकी दो आंखें भी है और वो अपने टूटे हुए हिस्सों को जोड़ रही होती है। तब एलेक्स ये भी नोटिस करता है कि ये मशीन उनकी बातें समझ तो सकती है, लेकिन उन बातों का जवाब देने के लिए सिर्फ बीप का प्रयोग कर सकती है। जिसके बाद एलेक्स उस मशीन से कहता है कि अगर तुम्हारे पास हमारे किसी सवाल का जवाब है तो एक बार बीप करना और जवाब ना होने पर दो बार बीप करना। फिर एलेक्स मशीन से कई सवाल पूछता है, जिससे उन्हें ये पता चलता है कि ये कोई मशीन नहीं बल्कि एक एलियन है जो किसी दूसरे प्लेनेट से यहाँ आया है, क्योंकि किसी अनजान फोर्स ने इस एलियन पर हमला किया, जिसकी वजह से उसकी स्पेसशिप पृथ्वी पर क्रैश हो गई। और अब इस एलियन को एलेक्स की मदद चाहिए जिससे वो खुद को और अपनी स्पेसशिप को ठीक कर सके। इस पर एलेक्स और उसके दोस्त अगले मैप की मदद से एक पॉन शॉप पर जाते हैं, जहां एक ट्रम्पेट के अंदर से एलियन का एक और हिस्सा तेजी से बाहर निकलकर उस एलियन में जुड़ जाता है, जिसके बाद वो सभी वहां से भाग जाते हैं। फिर कुछ दूर आने के बाद वो एक जगह पर रुककर उस एलियन को देखने लगते हैं, जो अब काफी हद तक ठीक हो गया था, लेकिन अब भी उसे चलने में दिक्कत आ रही थी। इसलिए एलेक्स अपने पेन के कैप को एलियन के पैर में लगा देता है, जिसकी मदद से अब वो एलियन खड़ा हो जाता है, लेकिन कुछ देर बाद वो गिर भी जाता है और यहाँ हमें देखने को मिलता है कि वो एलियन हवा में उड़ भी सकता है। तब एलेक्स उस एलियन का नाम एको रख देता है और फिर वो एको को अपने बैग में रखकर मैप में बताई गई अगली जगह के लिए निकल पड़ता है, जहां वो ये देखता है कि मैप उसे एमा के घर ले आया है, जो कि उसी के स्कूल में पढ़ती है। जिसके बाद वो तीनों दोस्त चुपके से एमा के रूम में जाते हैं और वहां रखे बॉक्स से एको का एक और हिस्सा बाहर आता है, पर तब तक एमा वहां आ जाती है, इसलिए उनसे पूछती है कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो। लेकिन इससे पहले कि कोई जवाब देता, एमा को एको दिख जाता है, जिस पर मंच एमा को सब बता देता है कि एक एलियन है और हम इसकी मदद कर रहे हैं, जिससे ये वापस अपने घर जा सके। इसलिए अब एमा भी उनके साथ आने की विनती करती है, लेकिन एलेक्स उसे साफ इनकार कर देता है। वहीं अब मैप को देखते हुए वो लोग एक बार की तरफ जा रहे होते हैं, जहां रास्ते में मंच को टॉयलेट आ जाती है, इसलिए वो सब भी उसके साथ एक सुपरमार्केट की तरफ जाते हैं, जहां उन्हें वही आदमी दिखता है जो एलेक्स के घर आया था। अब उस आदमी को देखकर ये सभी भाग ही रहे होते हैं कि तभी वो आदमी उनके सामने आ जाता है, जो उनसे पूछता है कि तुम लोग इतने रात में कैमरा लेकर यहाँ क्या कर रहे हो।
और तभी उस आदमी को एको की बीप की आवाज आती है, इसलिए वो उस आवाज के बारे में पूछता है। पर सही समय पर एमा आ जाती है और वो झूठ बोलकर एलेक्स और मंच को वहाँ से निकाल लाती है, जिसके बाद वो सभी बार में जाते हैं, जहाँ एक पिन बॉल मशीन से एको का एक और हिस्सा बाहर आकर एको से जुड़ जाता है। अब बाहर से बाहर आने पर एमा एको से बात करने लगती है और इससे एमा को पता चलता है कि एको पर हमला पृथ्वी से ही हुआ था और हमला करने वाले लोग कोई और नहीं बल्कि कंस्ट्रक्शन वाले कुछ लोग थे। दरअसल जो शख्स एलेक्स के घर आया था वो भी इन्हीं कंस्ट्रक्शन वाले लोगों में से एक था और यहाँ अब हम समझ पाते हैं कि वो लोग इस टाउन को क्यों खाली करा रहे हैं, ताकि वो एको और उसकी स्पेसशिप को ढूंढ सके। जो सब सुनकर टक बहुत डर जाता है और कहता है कि अगर वो लोग एको को ढूंढ रहे हैं तो इससे हम सबको भी खतरा है, इसलिए वो एको की मदद ना करने का सुझाव देता है। जिस बात को सुनकर एको बहुत उदास हो जाता है। तब एलेक्स एको से वादा करता है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगा। फिर अगले सीन में वो सभी बाहर खाना खा रहे होते हैं कि तभी वह वही कंस्ट्रक्शन वाले आदमी आकर एक मशीन की मदद से एको का पता लगा लेते हैं और फिर एको को जबरदस्ती अपने साथ ले जाने लगते हैं, लेकिन पीछे से मंच उनके ट्रक में छिपकर उनके साथ चला जाता है। आगे हम एलेक्स और उसके बाकी दोस्तों को भी उसी जगह पर देखते हैं जहां मंच मौजूद था, जबकि दूसरी तरफ एको के ऊपर कुछ साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं। फिर इतने में ही वहाँ एक ऑफिसर आकर एलेक्स और उसके दोस्तों को पकड़ लेता है। ऑफिसर फिर एलेक्स को बताता है कि छह दिन पहले उन्हें स्पेस से कुछ सिग्नल्स आ रहे थे, जो सिग्नल एक एलियन स्पेसशिप के थे, जिस पर हमला करके उन्होंने स्पेसशिप गिरा दिया। और अब उन लोगों को ये डर था कि यदि वो एलियन यहाँ से वापस चला गया तो वो बाद में यहाँ आकर सबको मार देगा। जिस पर एलेक्स जवाब देता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वो एलियन अपने घर जाना चाहता है। फिर वो ऑफिसर कहता है कि हम फोन में आ रहे मैप को फॉलो करेंगे और जैसे ही एलियन अपने स्पेसशिप तक पहुंचेगा हम उस स्पेसशिप को हमेशा के लिए नष्ट कर देंगे। फिर अगले दिन सभी लोग मैप फॉलो करते हुए एक जंकयार्ड तक आ जाते हैं, जहां एलेक्स देखता है कि एक्सपेरिमेंट की वजह से एको बहुत ही कमजोर हो गया है, जिसके बाद एको की आंखें भी बंद हो जाती है, जिससे सबको लगता है कि एको अब मर गया है। फिर तभी एलेक्स अपने फोन की रिंगटोन को गुनगुनाता है, जिससे एको को होश आने लगता है और फिर वो भी एलेक्स की रिंगटोन को गुनगुनाने लगता है, जिसके बाद एको अपने बाकी हिस्सों को जोड़कर पूरी तरह से ठीक हो जाता है। फिर एको जंकयार्ड के कबाड़ से एक दीवार बनाकर ऑफिसर्स को फंसा देता है, जिसके बाद एलेक्स और उसके दोस्त ऑफिसर्स का ट्रक लेकर वहां से भाग निकलते हैं। लेकिन तभी एलेक्स के आगे एक बहुत बड़ा ट्रक आ जाता है, जिससे एलेक्स का ट्रक टकराने ही वाला होता है कि तभी किसी जादू की तरह वो ट्रक छोटे छोटे हिस्सों में टूट जाता है और बाद में वो जुड़ भी जाता है। और अब हमें यहाँ पता चलता है कि एको के पास कुछ खास शक्ति है जिसकी मदद से वो मेटल को काबू कर सकता है।
इसके बाद उन सभी के फोन पर कुछ पैटर्न्स आते हैं, जिन्हें एक साथ जोड़ने पर उन्हें एक नया मैप मिलता है, जो मैप एको की स्पेसशिप की जगह बता रहा होता है। जिस जगह जाने पर एको जमीन को फाड़ता हुआ अंदर घुस जाता है, जिसके पीछे एलेक्स भी जमीन के अंदर जाता है, जहां उसे एको की स्पेसशिप मिलती है, जिसके दरवाजे को खोलकर वो एको को स्पेसशिप की सीट से अटैच कर देता है। और अब स्पेसशिप में एलेक्स के बाकी दोस्त भी आ जाते हैं, जो इस स्पेसशिप को देखकर हैरान रह जाते हैं। फिर एको उन्हें साथ बिताए पलों की मेमोरीज दिखाकर अपने स्पेसशिप को चालू करता है, जिस पर एलेक्स और उसके दोस्त स्पेसशिप से बाहर आ जाते हैं। और बाहर आने पर वो देखते हैं कि स्पेसशिप के छोटे छोटे टुकड़े जमीन के अंदर से बाहर आ रहे हैं, जो देखते देखते ऊपर हवा में आकर जुड़ जाते हैं, जिससे एक बहुत ही विशाल स्पेसशिप बन जाती है, जिस स्पेसशिप को लेकर एको वहां से चला जाता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि एलेक्स और मंच टाउन छोड़कर जा रहे होते हैं, क्योंकि बाकी लोगों की तरह उनके माता पिता ने भी दूसरा घर खरीद लिया था। साथ ही साथ एको भी पृथ्वी से चला गया था, जिस कारण फ्रीवे का काम भी रोक दिया जाता है, क्योंकि फ्रीवे बनाने के बहाने सरकार इस टाउन को खाली कराना चाहती थी, जिससे वो एको को बिना किसी परेशानी के पकड़ सके। और फिर हम एलेक्स और उसके दोस्तों को एक साथ बैठा देखते हैं और एलेक्स अपने फोन को आसमान की तरफ करता है, जिससे एलेक्स को फिर एक बीप की आवाज आती है, यानी कि आज नहीं तो कल एको उससे मिलने वापस जरूर आएगा। और इसी हैप्पी बट इमोशनल एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।